है संसाधन और विकास। आज हम संसाधनों के प्रकार देखेंगे। संसाधन उस दिन में हमने पढ़ा था कि चार तरह के होते हैं। पहला, समाप्यता के आधार पर। समाप्यता के आधार पर दो तरह के, नवीकरणीय, अनवीकरणीय। नवीकरणीय वे होते हैं जिन्हें कि दोबारा हम बना सकते हैं, जैसे कि वायु, जल। अनवीकरणीय वो हैं जो एक बार आपने प्रयोग कर लिए दोबारा नहीं बना सकते, जैसे कि पेट्रोल। एक बार जो आपने गाड़ी में डाल लिया, खर्च हो गया, उसे आप दोबारा नहीं बना सकते। खनिज पदार्थ हैं, वो सब अनवीकरणीय संसाधन हैं। अगला है उत्पत्ति के आधार पर। उत्पत्ति के आधार पर संसाधन दो तरह के हैं, जैव और अजैव। जैव संसाधन ऐसे संसाधन हैं जो हमें जीव मंडल से प्राप्त होते हैं और जिसमें जीवन होता है, जैसे कि मनुष्य और प्राणी जात। अजैव संसाधन निर्जीव वस्तु से बने होते हैं, जैसे कि चट्टानें और धातुएँ। अगला है स्वामित्व के आधार पर। स्वामित्व के आधार पर संसाधन चार तरह के हैं। निजी, जो किसी व्यक्ति के कंट्रोल में हो। सामुदायिक, जिस पर किसी समुदाय का अधिकार हो, जैसे कि गांव में शामलात भूमि हो गई। आगे हैं जो राष्ट्रीय संसाधन, जो कि एक राष्ट्र की सीमाओं के अंदर हो और राष्ट्र पर उसका अधिकार, वो राष्ट्रीय संसाधन है। उससे अगले हैं अंतर्राष्ट्रीय संसाधन। वह संसाधन जिस जो उस पर की अंतर्राष्ट्रीय संगठनों की निगरानी में होते हैं, जैसे कि समुद्र की तटरेखा। ठीक है जी, ये अंतर्राष्ट्रीय संसाधन है। अब हम देखते हैं विकास के आधार पर। विकास के आधार पर भी संसाधन चार तरह के हैं। ऐसे संसाधन जो किसी प्रदेश में विद्यमान है परंतु उनका अभी उपयोग नहीं किया गया, वो संभावित संसाधन है। ऐसे संसाधन जिनका उपयोग, गुणवत्ता और मात्रा निर्धारित की जाती है, उन्हें हम क्या कहते हैं? विकसित संसाधन। और ऐसे संसाधन जो पर्यावरण में उपलब्ध हैं, अभी प्रौद्योगिकी के अभाव में मानव तक नहीं पहुंचे, उन्हें हम कहते हैं भंडारित साधन। मान लीजिए आपके देश में कहीं भी सोने की खान है, लेकिन आपको अभी पता तो है, लेकिन उसको निकालने के लिए आपके पास टेक्नोलॉजी नहीं है, तो वो है भंडारित, भंडार पड़े मतलब। और जो लास्ट है आपका संचित संसाधन, वे संसाधन जिन्हें तकनीकी ज्ञान के उपयोग से प्रयोग में लाया जा सकता है, परंतु इनका उपयोग अभी आरंभ नहीं हुआ, उन्हें हम कहते हैं संचित संसाधन। तो ये आपका संसाधनों का प्रकार थे। आज का विषय यहीं ख़त्म होता है। धन्यवाद।